नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजमानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल prime TV और हमारी खास पेशकश Nagar Sangram में आप सभी का स्वागत है। तो निकाय चुनाव की तारीखें जैसे जैसे नजदीक आ रही है, prime TV की टीम भी लगातार हर एक वार्ड में पहुंच रही है, हर एक वार्ड की जांच पड़ताल करती हुई नजर आ रही है। तो इसी बीच हमारी टीम बहराइच पहुंची, जहां पर बहराइच के नगर पालिका परिषद से निर्दलीय प्रत्याशी से हमारी मुलाकात हुई। नगर निकाय चुनाव को लेकर जहां बहराइच में एक तरफ सरगर्मियां तेज है, तो हमारी टीम की भी मुलाकात निवर्तमान अध्यक्ष रूबिना रेहान के प्रतिनिधि से हुई। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारे काम की छाप हमने जनता पर छोड़ी है, यही वजह है कि इस बार भी जनता का हमें पूरा साथ मिलेगा। ये रिपोर्ट देखिए।
Nagar Sangram के इस खास कार्यक्रम में प्राइम टीवी की टीम लखनऊ से चलकर आज बहराइच में है। इस वक्त मैं बहराइच के एक ऐसे घर के बाहर खड़ा हूं जहां पर लगातार जनता ने दो बार नगर पालिका परिषद अध्यक्ष को चुना। पहली बार रेहान आरती को चुना, उसके बाद उनकी जो वाइफ है उनको चुना। इस बार भी वो वर्तमान अध्यक्ष हैं। हमारे साथ बात करने के लिए उनके प्रतिनिधि हैं, उनसे ही बात करेंगे। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी में। जानना चाहूँगा क्या शुभ नाम है आपका?
उबैद अहमद एडवोकेट।
उबैद जी, लगातार दो बार जीत हुई और इस बार तीसरी बार भी जो मैडम है महिला सीट होने के नाते उन्हें उतारा गया है, तो क्या लगता है कि कितनी संभावना है जीत की?
हमें तो पूरी पूरी संभावना है, इसलिए कि हर तबके का वोट हमें मिल रहा है। हम जब शुरू में 2012 में राजनीति में आए थे तो हमने एक नारा दिया था, एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा। हम तमाम जातियों को, तमाम धर्मों को एक साथ लेके चले हैं। यही नतीजा रहा है कि 2012 में हमें 25,000 वोट मिला था और हमने हमारे मुकाबले 30 लोग चुनाव मैदान में थे, हमने सबकी जमानत जब्त की थी। फिर 2017 में उनकी हाजी रेहान खान साहब की पत्नी रूबीना रेहान जी चुनाव मैदान में आई। हमारे काम से जनता इतना खुश थी, हमने जो पैगाम दिया था हिंदू मुसलमान एकता का, उससे जनता इतना खुश थी कि हमने रिकॉर्ड तोड़ जीत दर्ज की और हमें 35,000 वोट मिला। तीसरी बार फिर जनता ने हमें मैदान में उतारा है और हम मैदान में हैं, हम लोगों के बीच में जा रहे हैं, हमें भारी समर्थन मिल रहा है। हमें पूरी उम्मीद है कि हम इस बार भी एक बड़ी जीत दर्ज करेंगे।
उबैद जी, एक सवाल ये था कि लगातार ये देखा गया है कि बहराइच में जो निर्दलीय प्रत्याशी है वो चुनकर आता है, ना कि किसी पार्टी सिंबल को। इसके पीछे कोई मुख्य वजह मानते हैं क्या आप?
क्योंकि बहराइच की जनता इंसानियत को पसंद करती है, मानवता को पसंद करती है, सच्चाई को पसंद करती है और ये पार्टी के लोग षड्यंत्र रच करके तमाम मुद्दों के नाम पे वोट मांगते हैं, इसलिए इनको बहराइच की जनता कतई नहीं पसंद करती है और बहराइच की जनता इनको नकार चुकी है।
ये देखिए, इनके यहाँ पर समर्थक भी हैं जो कि एक बहुत अच्छा नारा लगा रहे हैं, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा। फिर हम फिर से लौट चलते हैं उबैद जी के पास। एक और सवाल ये था उबैद जी कि लगातार ये देखा गया है कि जनता आपको चुन रही है, बहुत बेहतर तरीके से आप लगातार जो वोटों की जो गिनतियां हैं वो बढ़ती जा रही है, तो कहीं ना कहीं लगता है कि जो इस बार भी तीसरी बार लोग उतरे हैं आपके परिवार से या आपके प्रतिनिधि उतरे हैं, तो इस बार किस तरह से इनकी जीत होगी, किस तरह विशाल का जीत लगता है आपको?
हमें जिस तरीके से हर तबके का वोट और हर तबके का समर्थन प्राप्त हो रहा है, उससे हमें ये लग रहा है कि इस बार भी हमारे मुकाबले में कोई टिक नहीं पाएगा और सबकी जमानतें जब्त होंगी। हम भारी जीत के साथ मैदान में होंगे।
उबैद जी एक चीज़ और थी कि ये बताइए, क्या पिछले विगत एक दशक की बात है, 5 साल पहले रेहान जी जीते, उसके बाद रुबीना जी आई, तो क्या लगता है कि इस बार कुछ ऐसे कार्य अधूरे रह गए थे क्या कि जो उनको अब पूरा करना बाकी रह गया?
हमने 10 साल पूरी तरीके से विकास किया है, पूरी तरीके से काम किया है। जो काम रह गया है हमसे, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आगे उस विकास की घड़ी को आगे बढ़ाएं।
क्या लगता है कि इस बार कोई कंपटीशन में है आपके?
हमारे साथ कोई कंपटीशन के अंदर नहीं है। जो भी लड़ रहा है वो हमसे लड़ रहा है, हम किसी से नहीं लड़ रहे हैं।
नहीं, इस बात को कैसे कह सकते हैं कि आप जो भी लड़ रहा है आपसे लड़ा, क्योंकि बाकी और भी कैंडिडेट हैं और भी तमाम लोग हैं, प्रतिनिधि उतरे हैं चुनाव चिन्ह लेके और बड़े बड़े सिंबल को लेकर, तो क्या लगता है कि कहीं ना कहीं ये जो चुनाव चिन्ह है हमारे, कोई भी चुनाव चिन्ह हो आपका जो भी है, लेकिन क्या लगता है कि इसमें कुछ फ़र्क पड़ेगा आपको?
हमको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जनता का इतना जनसैलाब हमको मिल रहा है, जनता का इतना बड़ा समर्थन हमको मिल रहा है कि हमको लग रहा है कि हमारे मुकाबले पे कोई चुनाव ही नहीं लड़ रहा है। हम बहुत आगे पहुंच चुके हैं। हम 2012 के अंदर 25,000 वोट पाए थे, 2017 के अंदर हमें 35,000 वोट मिला था। इस बार हमें लग रहा है कि बहुत बड़ा जनसैलाब मिलेगा और हम 60 और 70,000 के बीच में जाएंगे।
उबैद जी, एक चीज़ और थी कि क्या प्रमुख मुद्दे रहेंगे इस बार, कुछ अलग सा रहेगा या वही फिर जो पहले पूर्व में जो मुद्दे चलते थे, जो मामले चलते थे आम जनमानस को लेकर, जन समस्या को लेकर, क्या कुछ अलग सा रहेगा क्या इस बार?
हमारा मुद्दा शुरू से वही रहा कि एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा, हम विकास किया है विकास करेंगे, यही मुद्दा हमारा है।
विकास के अलावा और भी तमाम चीज़ें होती हैं, मूलभूत सुविधाएं होती है जनता की,
हमने दिया है और देंगे। हमने विकास किया, नगर पालिका के जो भी काम है, नाली, खड़ंजा, सड़क, जो भी काम है हम सब करेंगे।
तो लगता है कि इस बार जनता जो है आपको फिर से तीसरी बार जीत का सहरा पहनाएगी।
पूरी तरीके से हम जीतेंगे, आश्वस्त हैं।
चलिए बात करूंगा, जैसा कि आपने देखा कि ये थे हमारे साथ प्रतिनिधि उबैद अहमद जी। साथ साथ एक बार और दिखाना चाहूँगा, मेरे ठीक सामने यहाँ पर इनके समर्थक भी मौजूद हैं जो लगातार अभी हम इंटरव्यू भी कर रहे थे, जो लगातार नारेबाजी कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात कही इन्होंने, एक बार मैं फिर से सुनना चाहूँगा आप लोग की नारेबाजी, कृपा करके फिर से एक बार नारेबाजी कर दी।
एकता का राज चलेगा, एकता का राज चलेगा। चलिए चलिए, ठीक है ठीक है। यहाँ पर जो मौजूद है पब्लिक है, इनसे भी बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ सपोर्टर भी हैं, वोटर भी हैं, तमाम लोग हैं। चाचा है, चाचा क्या शुभ नाम है आपका?
जी, मिज्जन नाम है मेरा।
क्या लग रहा है फिर इस बार तीसरी बार फिर से
इंशाअल्लाह फिर जीतेंगे,
जो मुद्दे रह गए थे, जो चीज़ें रह गई थी विकास को लेकर, क्या वो चीज़ें फिर से दोबारा क्या लगता है आपको जो रह गई थी वो चीज़ें पूरी होंगी?
वो इंशाअल्लाह पूरा होगा, सब पूरा होगा।
क्या नाम भैया आपका?
जी, मेरा नाम रब्बानी है।
यहीं रहते हैं कि निवासी?
जी जी जी, यहीं रहते हैं हम।
क्या लगता है कि इस बार जो रुबीना जी उतरी हैं फिर से दोबारा मैदान में,
देखिए, इन्होंने काम किया है, काम के बाद इनको यहाँ की जनता वोट देगी और इंशाअल्लाह ये फिर काम करेंगे।
अच्छा, किन कामों को लेकर इन्हें मेन फोकस सबसे ज़्यादा किया?
देखिए, शहर के अंदर बहुत गंदगी रहती थी, जैसे कि कुछ मोहल्ले ऐसे थे जहाँ पे जल भराव था और वहाँ की समस्या इन्होंने दूर की है और सी बहुत सी भी समस्या इन्होंने दूर की है। इसी वजह से यहाँ की जनता इनको पसंद करती है, हम लोग भी पसंद करते हैं। यहाँ पे हिंदू मुसलमान सब इनको पसंद करता है।
चलिए बेहतर है, बहुत बहुत अच्छी बात कही आपने। बहराइच एक बहुत शांत शहर है, अच्छा शहर है, यहाँ के लोग भी काफ़ी अच्छे हैं। एक और भाई साहब हैं, क्या नाम है आपका?
मसूद अहमद खान।
अहमद जी, क्या लगता है कि इस बार जैसे कि आप लोग का कॉन्फिडेंस बता रहा है कि रुबीना जी फिर से चुनकर आएंगी, जो चीज़ें रह गई थी पूर्व में वो फिर से पूरा करेंगी, तो क्या लगता है कि जनता उन्हें एक बार फिर से मौका देगी?
बिल्कुल मौका देगी, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा मुद्दा ये है, सबसे बड़ा मसला मेरा ये है कि रुबीना रेहान जी जो है हमेशा सभी वर्गों को साथ लेकर के चलती हैं और बहराइच शहर के अंदर कोई भी ऐसा मुस्लिम नेता नहीं है जिसको हमारे हिंदू भाइयों का विशेष समर्थन प्राप्त है। सभी वर्गों को साथ लेकर के चलती हैं। सबसे बड़ा बड़ा मुद्दा, काम तो किया, काम भी किया है, जो काम रह गए हैं उसको भी पूरा करेंगे आगे, और काम किया है और काम करेंगे और सभी वर्गों को साथ में लेके चलती हैं। सबसे अच्छी बात उनकी यही है। इसीलिए वो पिछले टाइम में, पिछले वक्त में जब वो जीती थी, जितना मत उनको प्राप्त हुआ था, इस बार उससे बढ़ के उससे दुगना तिगना मत उनको प्राप्त होगा, हमें पूरा विश्वास है।
चलिए, ये विश्वास बताता है कि रुबीना जी फिर से चली आएंगी, इस बार फिर से उन्हें जीत का सेहरा पहनेंगी। क्या आम क्या खास। एक भाई लोग और हैं यहाँ पर जो कलम के सिपाही हैं हमारे साथ, वो भी मौजूद हैं, अपने ही भाई बंधु हैं, इनसे भी बात कर लेते हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
योगेंद्र श्रीवास्तव।
श्रीवास्तव जी, क्या लग रहा है इस बार कि आप तो फिलहाल इस क्षेत्र की सुविधाओं से या फिर असुविधाओं से भली भांति वाकिफ होंगे, क्योंकि कलम के सिपाही हैं और हमसे बेहतर कोई जानता नहीं है, क्योंकि रात का अंधेरा हो चाहे दिन की धूप हो, हमें मौजूद रहना पड़ता है। तो क्या लगा कि पिछले 10 सालों में क्या विकास हुआ जो इससे पहले नहीं हो पाया था?
पिछले 60 सालों में जो नहीं हुआ था वो पिछले 10 सालों में हुआ है। बहराइच का विकास, जनता जो चाहती थी उसको वो मिला। नाली, खड़ंजा, सड़क, लाइट, बहुत से मंदिर मस्जिद ऐसे थे जहां आज तक, जहां जिस बारे में लोग जानते नहीं थे। ये पहला चेयरमैन ऐसा था जिसने उस मंदिरों को, मस्जिदों को, रास्तों पे उसका नाम दिया। पुरानी इमारतें जो बहुत सी पुरानी हो गई थी, जिस मस्जिदों को लोग नाम से नहीं जानते थे, आज आप जाइएगा शहर में तो हर मस्जिद पे आपको बोर्ड मिलेगा, हर मंदिर के रास्ते पे आपको बोर्ड मिलेगा।
एकता का राज चलेगा, हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा।
बहुत अच्छी बात है, ये बात बहुत अच्छी कही, क्योंकि मैं भी जानता हूँ कि बहराइच बहुत अच्छा शहर है, काफ़ी शांतिप्रिय लोग हैं।
शहर को शहर बनाने का अगर सबसे बड़ा काम किसी ने किया है तो हाजी रेहान ने किया है। शहर तो बहुत था, लेकिन शहर को शहर अगर किसने बनाया तो हाजी रेहान ने बनाया। सुविधाएं क्या होती हैं लोग यही नहीं जानते थे। सुविधाएं सिर्फ नगरपालिका से लोग संबंधित करते थे कि हम टैक्स जमा कराएं और नगरपालिका से हमने सिंपली जो है अपनी घर की जो है हमारी रजिस्ट्री वहाँ पे दाखिल खारिज हो जाए। इसके अलावा नगरपालिका सुविधाएं हमें क्या मिलनी चाहिए ये नगर की हमारी शहर की कोई भी पब्लिक, आम पब्लिक नहीं जानती थी।
मतलब पूरी जो सरकारी योजनाएं हैं इन्हें पूरा लाभ मिला है इस बार 10 सालों में।
1-1% का लाभ मिला है हमारे 10 सालों में जो है हमारी पब्लिक को। नगरपालिका से संबंधित अगर कोई भी योजनाएं मिली है तो पब्लिक के हर घर में पहुंची है वो।
अगर देखा जाए तो जो विकास है वो एकदम जो पाताल में था वो आसमान में पहुंच गया आज।
अगर आसमान पे तो नहीं है लेकिन ज़मीन पे जरूर दिख रहा है हमारा विकास। हम एक साधारण इंसान हैं, इसलिए साधारण बात करते हैं कि अगर हम आसमान पे जाए, लेकिन ज़मीन का विकास ज़मीन पे दिखता जरूर है, जो पहले कभी दिखा नहीं 10 साल से पहले।
ज़मीनी स्तर के नेता हैं रेहान जी।
हम लोग बिल्कुल ज़मीनी स्तर के नेता है, हमारा नेता भी ज़मीनी स्तर का नेता है।
चलिए, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। एक भाई और हैं, ये भी कलम के सिपाही हैं, इनसे भी बात करेंगे। भाई अपने यहीं बहराइच के लोकल के रहने वाले हैं। भाई, क्या शुभ नाम है आपका?
जी, मैं अजमल शाह हूँ और कशिश न्यूज़ से संवाददाता हूँ। जैसे कि हम समीकरण को देखते हैं, और पहले तो मैं बता दूं कि बहराइच शहर है क्या। हमारा जो शहर बहराइच है वो दो लोगों को के नामों से मशहूर है दूर दूर तक। सबसे पहले हज़रत सैयद सालार मसूद गाज़ी रहमतुल्लाह अलैह की सरज़मी से पहचाना जाता है और दूसरा सुहेल देव जी की सरज़मी, इसीलिए बहराइच को गाज़ी गौतम की सरज़मी कहा जाता है। इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा, मैं तमाम क्षेत्रों में जाता हूँ और ज़मीनी मुद्दों के बाद जनता की क्या राय है इसके देखते हुए और पार्टी में क्या समीकरण बन रहा है। समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया है तेजे खां को, जो कि पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके हैं और वो, लेकिन उनको नकार करके रेहान आरती बने थे। तो निश्चित रूप से जब जनता ने पहले ही नकार दिया है तो उसको समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया है, तो ऐसे में समाजवादी पार्टी कहीं से भी लड़ाई में नहीं दिख रही है। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए वर्तमान में जो रुबीना रेहान अध्यक्ष हैं, उनकी जो फाइट है वो सीधा सीधा भारतीय जनता पार्टी से है, उनके अलावा किसी और राजनीतिक दल से उनकी लड़ाई नहीं है। तो निश्चित रूप से दो बार से एक ही परिवार के सदस्य रह चुके हैं और अब की बार भी वो तो जनता तय करेगी क्या होने वाला है, लेकिन लड़ाई जो देखने को मिल रही है वो भारतीय जनता पार्टी और रुबीना रेहान जो कि निर्दलीय प्रत्याशी हैं उनके बीच है। इसके अलावा जितने भी कैंडिडेट हैं वो चाहे राजनीतिक दल के हों, चाहे पार्टी निर्दलीय प्रत्याशी हूँ। सभी लोग कहीं भी कोई भी रनर प्रत्याशी नहीं है।
अच्छा अजमल भाई, इस जगह मैं आपको रोकना चाहूँगा, ये बताइए कि हर बार निर्दलीय प्रत्याशी, क्योंकि कहीं ना कहीं ये शायद ये समीकरण मैं मानता हूँ, जहाँ तक मानता हूँ कि चुनाव में पार्टी सिंबल भी कुछ एक मुख्य वजह होती है, लेकिन इस बार कई बार देखा गया है विगत कई सालों से कि निर्दलीय प्रत्याशी हमेशा चुनकर आता है, तो इसके पीछे क्या कुछ आपका समीकरण बोलता है? क्योंकि आप पत्रकार हैं, क्षेत्र में रहते हैं, क्षेत्र की जनता से, मूलभूत सुविधाओं से, तमाम चीज़ों से भली भांति वाकिफ़ होंगे, तो ये चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगा कि हर बार निर्दलीय प्रत्याशी को इसके पीछे क्या कोई वजह है?
निर्दलीय प्रत्याशी जो आपने बात कही कि चुनकर आ रहा है, सबसे बड़ा जो संकट का समय विषय बन के आ रहा है भारतीय जनता पार्टी के लिए यही है कि सत्ता में रहने के बावजूद भारतीय जनता पार्टी का पिछले 2 दशकों से एक भी उम्मीदवार नगरपालिका अध्यक्ष की सीट पर विराजमान नहीं हो पाया है। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी पूरा प्रयास कर रही है कि अब की बार ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जनपद बहराइच से उसकी नगर निकाय की निकलें। आपने जो दूसरा प्रश्न किया कि नगर निकाय नगर पालिका परिषद बहराइच की सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी क्यों है, इसका जो सबसे बड़ा जो वजह ये निकल के आ रही है कि तेजे खां जो कि समाजवादी पार्टी से अभी प्रत्याशी हैं, तो वो पूर्व में अध्यक्ष रहे, वो की पार्टी से अध्यक्ष रहे, वो बसपा से अध्यक्ष रहे, उसके बाद जनता ने नकारा उनको और रुबीना रेहान के जो पति हैं हाजी रेहान साहब, वो अध्यक्ष बने। वो पहले पीस पार्टी से लड़े, उसके बाद निर्दलीय हो गए। तो जब जनता सोच रही है, उम्मीदवार देख रही है कि हमारा जो उम्मीदवार है, जो हमारा अध्यक्ष है, वो कार्य कर रहा है, ना कि पार्टी को देख रही है। तो निश्चित रूप से जब निर्दलीय प्रत्याशी हमारा काम कर रहा है तो हमको पार्टी से क्या लेना देना।
वैसे ये चुनाव व्यक्तिगत भी होते हैं अगर देखा जाए
नहीं, व्यक्तिगत तो होते हैं, लेकिन हमने तो अब आपने खुद देख रहे होंगे कि तमाम क्षेत्रों में आप गए होंगे तो नगर पे देखिए, नगर निकाय का मसला ये होता है कि जो मूलभूत कार्य होते हैं, नाली, खड़ंजा, तमाम जो स्ट्रीट लाइट और वगैरह वगैरह, तो ऐसे में अगर वो नगर पालिका अध्यक्ष वो खरा उतर रहा है इन बातों पर, तो वो किसी भी दल से हो या निर्दलीय हो, वो जीत निश्चित है।
जीतना।
जी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ अजमल भाई, जिन्होंने बहुत अच्छी बात करी और इन्होंने एक बहराइच का बहुत अच्छी तरह से उन्हें एक्सप्लेन भी किया कि बहराइच को क्यों जाना जाता है। एक भाई और है हमारे साथ, भैया क्या शुभ नाम आपका?
आलोक शुक्ला।
शुक्ला जी, आप यहीं लोकल के हैं?
जी जी।
क्या लगा 10 सालों में, पिछले 10 सालों में एक बार रेहान साहब आए जीते, उसके बाद रुबीना जी जीती, तो क्या लगा 10 सालों में 2012 से लेकर 22 तक, और उससे 12 से पहले की बात बताऊंगा और 12 के बाद में क्या अंतर दिखा आपको?
देखिए, 12 से पहले जो होता था कि काम होता था इधर उधर ठेका पट्टा आदमी लिया, कुछ काम किया कुछ नहीं किया। लेकिन 10 सालों में जब से रेहान भाई आए हैं तब से ये चमकती हुई सड़कें जो आपको दिख रही हैं, आप दिखाइए उसको, ये सब उन्हीं ने लगवाई हैं।
अच्छा,
एक नई सोच आई, नया विचार आया, नया माहौल आया कि हमको सबको साथ लेके चलना है, सबका काम करना है, सब कार्य हुए, लोगों के काम होते हैं, बहुत ईजिली मिल भी लेते हैं। ये भी नहीं कि कहीं दिखावा हो कि कोई फॉर्चूनर से चल रहा हो, जैसे नेता आजकल चलते हैं, ऐसा कोई दिखावा नहीं है। आप इजली आइए, इजली मिलिए, जो भी काम होगा आपके साथ चलेंगे, पूरी शिद्दत से कराते हैं वो काम।
ज़मीनी नेता है।
ज़मीनी नेता है, और आगे भी ज़मीनी नेता ही रहेंगे, ये विश्वास है हम लोग को। और इन्होंने बहुत काम किया है बहराइच के लिए, नगर पालिका के लिए, बहराइच की जनता के लिए, और लगातार कर रहे हैं और पूरा प्रयास करते हैं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कर सकूं और किसी प्रकार का कोई भेदभाव भी नहीं है। जैसे आप ये समझिए, आप पूरा रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए तो हर बार इनको बराबर का वोट मिलता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुस्लिम वोट मिलता हो एक तरफा जीतते हो, या हिंदू वोट मिलता हो एक तरफा जीतते हो, लोग बराबर का प्यार देते हैं हमेशा, इसलिए जीतते हैं और आगे भी जीतेंगे।
चलिए, बहुत बहुत अच्छी बात है। जैसा कि आपने सुना भी, इस तरह हमारे साथ यहाँ पे बहराइच की जनता, जिन्होंने साफ तौर पर ये कहा कि जो रेहान जी हैं, जो इससे पहले 2012 से 17 तक अध्यक्ष रहे, उन्होंने भी काफ़ी काम किया। उसके बाद जो इनकी वाइफ चुनी गई रुबीना बेगम जी, इन्होंने भी काफ़ी काम किया। तो कुल मिला के देखा जाए तो रेहान जी और रुबीना जी का भोकाल पूरी तरह से टाइट है। इनसे ही बात करेंगे। भाई उबैद भाई, आपको काफ़ी समय लगा दिया हमने वापस आने में। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन ये था, भोकाल बड़ा टाइट है बहराइच में रेहान जी का, तो जीत तो निश्चिंत है, ये तो आप मान के चलिए, और जीत के बाद जो वायदे किए गए हैं वो वायदों को पूरा किस तरह से किया जाएगा?
इंशाअल्लाह। हमने वादा किया नहीं, और वादा किया है तो पूरा करके दिखाया है, और जब पूरा करके दिखाया है तो वही का नतीजा रहा है कि हमने दोबारा भी एक बड़ी जीत दर्ज की थी और मुझे उम्मीद है कि दोबारा भी हमें एक बड़ी जीत मिलेगी।
अच्छा, एक चीज़ और है, जो सपा से प्रत्याशी उतारे गए हैं तेजी खां, तो उनसे क्या लग रहा है कि उनसे कितनी टक्कर है, क्योंकि इससे पहले भी वो भी रह चुके हैं इसी नगर पालिका परिषद में, तो क्या लग रहा है उनसे काफ़ी टक्कर लग रही है या फिर नॉर्मल?
2012 में जब हम रेहान आरती जी चुनाव मैदान में थे, उससे पहले तेजे खां यहाँ के चेयरमैन हुआ करते थे। 2012 में फिर वो हमारे मुकाबले पे चुनाव लड़े, लेकिन यहाँ की जनता ने उन्हें बुरी तरीके से नकार दिया और उनकी जमानत जब्त हो गई।
अच्छा,
इस तरीके से हमें जीत मिली। तो जब जनता उनको पहले ही नकार चुकी है तो अब उनका कोई सवाल ही नहीं है चुनाव मैदान में लड़ने का। वो पूरी तरीके से एक डमी कैंडिडेट के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं।
चलिए, मेरा आखिरी सवाल था, बस आखिरी सवाल है, ये बताइए, जीत के तो जाहिर सी बात है जिस तरह जनता का सपोर्ट दिख रहा है यहाँ पर और तमाम लोगों का सपोर्ट दिख रहा है, तो अगर रेहान की जो मैडम है, रेहान जी की मैडम है रुबीना बेगम जी, अगर जीत के आती, क्या लगता है भविष्य में किसी पार्टी सिंबल का सहारा ले सकती हैं क्या?
अभी ऐसी कोई प्लानिंग नहीं है हमारी। हमारी सबसे पहली प्लानिंग है कि सबको साथ लेके चलें, विकास करें। हमारी सबसे पहली प्लानिंग ये है कि हम बहराइच जैसे शहर के अंदर जहां हिंदू मुसलमान की राजनीति होती है, उसकी उस राजनीति को ख़त्म करें, हम नफ़रत को ख़त्म करें, हम मोहब्बत के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। हमारा हर एक वोट, बहराइच की जनता का एक एक वोट मोहब्बत के नाम होगा।
चलिए ठीक है, ये बताइए एक चीज़ और है, जैसे मान लीजिए भविष्य में कोई पार्टी अगर ऑफर करती है तो क्या लग रहा है कि किस पार्टी का किस पार्टी की तरफ रुख होगा?
अभी हमारी ऐसी कोई प्लानिंग नहीं है, फिलहाल हम जनता की सेवा करना चाहते हैं।
चलिए, बहुत अच्छी बात है। कुछ और लोग हैं, इनसे बात कर लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं जनता है वो जाहिर सी बात है, जनता जनार्दन है। अच्छा बताइए, तेजी खां इससे पहले थे, 12 से पहले, क्या वजह थी उनकी हारने की?
सबसे बड़ी वजह ये थी कि वो फाइलों का पैसा लेते थे सिग्नेचर कराने का, और उनके छोटे भैया बड़े भैया थे, वो भी बहुत लूट खाते थे।
अच्छा
जी। और रही बात हाजी रिहान साहब की, तो उन्होंने 10 सालों से विकास किया है और आगे भी करेंगे, इस चीज़ का हम लोगों को भरोसा है, इसीलिए हम लोग साथ में हैं और जीतेंगे इंशाअल्लाह।
चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है। जैसा कि आपने देखा कि हम बहराइच में थे चुनावी संग्राम में, और यहाँ पर हमारी टीम पहुँची थी, जहाँ पर रेहान जी हैं, उनकी वाइफ है रुबीना, इस वक्त उतरी है मैदान में दोबारा से, और उन्हें जनता ने उनके कार्यों को खूब सराहा है। और मुझे जहाँ तक लगता है कि इस तरह से जनता का पूरी तरह से सपोर्ट है तो कहीं ना कहीं उनकी जीत निश्चित है। कैमरामैन नीरज के साथ सागर थापा, बहराइच।
Nagar Sangram की हमारी खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।